पुरुष निकलने का रास्ता सोचता है कि सब कैसे निकलूं प्रकृति के बंधन से, तीनों तीनों गुणों से निकलूंगा तो तीनों तरह की एंग्जाइटी से छूट जाऊंगा मैं। तो उसके लिए सांख्य खोजने लगा। सांख्य ने कहा भाई हमारे पास तो कोई रास्ता है नहीं। तो सांख्य वाले गए, उन्होंने कहा कि रास्ता खोजना है तो योग के पास जाओ। अब और दर्शन जो है उनमें जिज्ञासा है, अथाथो ब्रह्म जिज्ञासा, अथाथो धर्म जिज्ञासा, यानी हम जानना चाहते हैं रास्ता क्या है। लेकिन योग वाले में क्या कहा, अथाथो योग अनुशासनम। योग ज्ञान की पर, की वस्तु नहीं है, योग अनुशासन है जीवन में उतारने की। ज्ञान तो सांख्य ने बहुत दे दिया, प्रकृति ने पुरुष को कैसे अपने चक्कर में फांसा, पुरुष को कौन कौन से तीनों तरह के दुख हुए, रजोगुण के चक्कर में फंस गया तो समाज में प्रतिष्ठा मिलना चाहिए, सतोगुण के चक्कर में फंस गया तो मॉरल एंग्जाइटी हो गई, अगर तमोगुण के चक्कर में फंस गया तो सेक्स एंग्जाइटी हो गई। अब इनसे निकले कैसे, तीनों से, सारे इनसे निकलना है उसे। तो उन्होंने कहा ज्ञान से नहीं निकलोगे तुम, आपने जान लिया किसी चीज़ को, उससे आपकी मुक्ति नहीं होगी। क्योंकि इन्होंने कहा आचारहीनम न पुनंति वेदः। योग ने पहले बात ये कही कि जो आदमी आचारहीन है उसे चाहे कितना ही ज्ञान प्राप्त हो जाए वो आदमी पवित्र नहीं माना जाएगा। आपने सारे वेद पढ़ लिए लेकिन आचार आपका ठीक नहीं है, तो इसलिए योग वालों ने कहा अथ योग अनुशासनम, ज्ञान जो दिया है आपको सांख्य ने उसको जीवन में कैसे उतारना है। तो योग ने जीवन में उतारने के तरीके दिए। अब योग भी बहुत लंबा है, योग ने आठ मार्ग दिए कि आप प्रकृति के चक्कर से निकलना चाहते हैं तो आपको ये रास्ते खोजने पड़ेंगे। प्रकृति क्या काम करती है, पंचक्लेश पैदा कर देती है। वो क्लेश कौन कौन से हैं? पहला क्लेश है राग। किसी के साथ हम ज़्यादा अटैचमेंट हो जाती है तो वो आदमी अगर करप्ट भी है तो हम उसकी बुराई नहीं सुन सकते, और ये राग जो है आदमी को पतित कर देता है। दूसरा क्लेश है द्वेष। जिस आदमी से हमें घृणा हो जाती है वो आदमी बहुत बड़ा विद्वान भी है, अच्छा भी है, लेकिन कोई उसकी बड़ाई करने लगे तो हमें बड़ी चिढ़ होती है। हम कहते हैं रहने दे उस आदमी की नीच की बुराई, तू तो ये नहीं कहेंगे भाई उस आदमी कितनी मेहनत। तो द्वेष भी हमें पतित कर देता है, राग पतित कर देता है, द्वेष पतित कर देता है। उसके बाद है अस्मिता, अहंकार। अहंकार आ जाता है। अभी कल ही मैं बता रहा था कि एक बार एक टीचर हमारे ऐसे थे जिन्होंने एक लड़की की हाजिरियाँ कम कर दी।
क्यों कर दी? उन्होंने कहा जब मैं बाज़ार में जाता हूँ, ये लड़का दुकान पे बैठा रहता है, ये नमस्कार नहीं करता मुझे दुकान पे। तो हमने कहा कि आप टीचर बनने के योग नहीं हो, आप नो इस्तीफ़ा दो, चले जाओ पुलिस वुलिस में लोगों को डंडे मारना। भाई वो पता नहीं किस कारण से नहीं उठ के नमस्ते कर रहा, लेकिन मेरे अहंकार को ठेस पहुंचाई, इसलिए उसके जीवन का नाश कर दिया आपने। तो ये अस्मिता जो है ये भी पतन का कारण हो जाती है। उसके बाद एक चीज़ हो जाती है अकारण भय। सबसे बड़ा भय मृत्यु को है। तो मृत्यु के भय में आदमी डरता रहता है, मैं अंधेरे में जाऊंगा। निक्टोफोबिया सबसे बड़ा इसमें दुख है। हमारे यहाँ माना इन्होंने भी कहा अभिनिवेश। अभिनिवेश का मतलब जहाँ डरने का कारण नहीं है वहाँ भी भयभीत होकर के आदमी ज़िंदगी में पतित होता रहता है, घबराया रहता है, कहीं नहीं जाता। तो ये, और चौथा है अविद्या, अज्ञान के कारण से आदमी कुछ को कुछ समझ लेता है। तो पांच क्लेश जो हैं ये कब दूर होंगे? इन्होंने कहा पांच क्लेश से अगर पुरुष निकलना चाहता है तो उसे क्या करना पड़ेगा? अनुशासन। उसे अपने जीवन में कुछ अनुशासन पालन करने पड़ेंगे। तो योग ने आठ अनुशासन बताए हैं। पहले बताया यम। यम का मतलब मॉरल ट्रेनिंग। और योग ने घोषणा की, योग के जो पतंजलि थे उन्होंने घोषणा की, no person can be spiritual without being moral. कोई भी आदमी अध्यात्म नहीं कह सकता मैं क्या आध्यात्मिक आदमी हूँ बिना मॉरल हुए, योग के अनुसार से। जो आदमी मॉरल नहीं है, लुच्चा है, लफंगा है, वो मंदिर में कितनी जाता हो, कुछ भी करता हो, हम उसको आध्यात्मिक पुरुष योग वाले नहीं मानेंगे। तो योग वालों ने कहा कि इसलिए पहले यम का पालन करना पड़ेगा आपको, अगर आप आध्यात्मिक पुरुष बनते हो तो। यम पांच बताए इन्होंने। इन्होंने कहा सबसे पहले सत्य है, सत्य के लिए आदमी खड़ा हो जाए, असत्य को सत्य के आगे खड़ा होऊंगा, असत्य के आगे नहीं झुकूंगा। गांधी जी ने अपना सारा ये योग से ही लिया। गांधी जी ने कहा जि-, जिनकी आत्मा जागृत होती है वो सत्य के लिए लड़ सकते हैं, मर सकते हैं, उसको उन्होंने कहा सत्याग्रह। जिसकी आत्मा सोई हुई होती है वो देखता रहता है, एक लड़का जा रहा है लड़कियों को छेड़ रहा है, मेरी आत्मा सोई हुई है, मैं देखता रहूँगा लेकिन कुछ नहीं करूँगा। अगर मेरी ज-, आत्मा जागृत है वहाँ खड़ा हो जाऊँगा, मेरे होते हुए तो उस लड़की को नहीं छेड़ सकता। तो योग वालों ने कहा कि पहली चीज़ है मॉरल लॉ में सत्य। मैं सत्य के सत्य का पालन करूँगा, सत्य पर मर जाऊँगा, सत्य को नहीं छोड़ूंगा। सत्यनारायण का व्रत भी यही है, सत्येन नारायणम लभ्यते। जो आदमी ये व्रत को धारण करता है वो सत्यनारायण का व्रत। मैं सत्य के द्वारा ही भगवान की तरफ पहुंचने की कोशिश करूंगा।
तो पहला इन्होंने कहा सत्य है, फिर दूसरा इन्होंने कहा अहिंसा, किसी को जानबूझ करके अपने स्वार्थ के लिए नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, तो ये भी हो गया काम, सत्य हो गया, अहिंसा। तीसरा कहा ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का नैरो मीनिंग लेते हैं हम कि सेक्स पर कंट्रोल करो। योग ने नैरो मीनिंग नहीं लिए, ये हमने कहा कि यज्ञ ब्रह्म का आचरण करने के लिए जो भी बाधाएं हैं मैं उनमें नहीं फंसूंगा। ब्रह्म मतलब ज्ञान, मैं वेद का ज्ञान पढ़ रहा हूँ, एमए करना चाहता हूँ, तो इस तक करने के लिए जो बाधाएं हैं उनको दूर करने की शक्ति से उनसे दूर रहूँगा, यानी सेंसेस का गुलाम नहीं बनूंगा। मैं परीक्षा देने जा रहा हूँ और रास्ते में कहीं नृत्य, कहीं नाच गाना हो रहा है, मैं वहाँ रुक गया, आधा घंटे रुका, वहाँ पहुँचा, पता लगा पेपर ही ख़त्म हो लिया था। तो मुझे इंद्रियों पर कंट्रोल करने की शक्ति नहीं, मैं अपनी इंद्रियों पर कंट्रोल कर सकता हूँ, तो इन्होंने कहा ये ब्रह्मचर्य है। ज्ञान में जो भी चीज़ अड़चन डालती है उसको कंट्रोल करना, सेंसेस को कंट्रोल करना, तो इन्होंने कहा ये ब्रह्मचर्य है। फिर उन्होंने अगला कहा अस्तेय, जिस चीज़ पर मेरा अधिकार नहीं बनता लीगली, मैं उसको लेने की चेष्टा भी नहीं करूँगा, यानी चोरी नहीं करूँगा। मेरा किसी चीज़ पर अधिकार नहीं बनता तो मैं उसे लेने की कोशिश, चाहे वो बर-, बटुआ बाजार में पड़ा है सोने का, पहले मैं देखूंगा क्या मेरा अधिकार बनता है स्टेप को लेने का, तो, तो मैं लेऊंगा, नहीं पड़ा रहा हूँ, मेरे लिए वो पत्थर के समान है। तो इन्होंने कहा अस्तेय कर दिया। और फिर इस अस्तेय के बाद उन्होंने कहा सारा अपने अंदर जीवन के अंदर ले आए। तो फिर उन्होंने कहा अब नियम लाओ पंच के बाद। तो नियम में पहले किया शौच, आंतरिक शौच और बाह्य शौच, दो तरह का। शौच का मतलब cleanliness, cleanliness is next to godliness. अगर आप भगवान तक पहुंचना चाहते हो पहले शुद्धि करो। और क्लीनलीनेस में क्या किया कि इसको गांधी जी ने बहुत विस्तृत कर दिया। गांधी जी ने कहा कि मेरे घर का जो कूड़ा है उसको मैंने साफ करके सरका के पड़ोसी के घर के आगे कर दिया, तो ये शौच नहीं है, क्योंकि वहाँ की जो दुर्गंध है वो भी मेरे घर में आएगी। तो इसलिए कहा गांधी जी ने कि शौच का मतलब ये है कि मुझे गंदगी से अगर दूर रहना है तो आसपास हर जगह ऐसा कर दूं कि दुर्गंध मेरे घर में ना आए, तो क्लीनलीनेस एनवायरनमेंट की भी हो जाएगी। तो शौच जो है ये बहुत विस्तृत है, मेरे घर के पड़ोस भी कोई गंदा तालाब नहीं रहना चाहिए। तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि शौच, और आंतरिक शौच में क्या कहा, अंदर मेरे अंदर बुराई बुरे विचार न जाएं, ये आंतरिक शौच। तो वे इन्होंने कहा योग वालों ने कि दोनों तरह के आपके अंदर शौच होने चाहिए। अब जब शौच इस तरह का हो गया सारा का सारा, तो संतोष, उन्होंने कहा जो भगवान ने भौतिक वस्तुएं दी हैं उनको आधार मानो, ज़बरदस्ती कुछ लेने की कोशिश मत करो कहीं से भी, और उनको आधार मान करके फिर आगे बढ़ने की कोशिश करो। आज मैं, मुझे भगवान ने एक हज़ार रुपया दिया है तो इस एक हज़ार के रूप, रुपए को लेकर के ही मैं एक लाख की तरफ जाने की कोशिश करूँगा, लेकिन गलत तरीके से मैं कि असंतोष में रोने लगूँ या गलत तरीके से दूसरों का मान छोड़ूँ, ये नहीं करूँगा। तो इन्होंने सोच लिया, संतोष लिया और इस तरह की चीज़ें बहुत सारी लेकर के बनाया और अंत में इन्होंने कह दिया ईश्वर परिनिधान, जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ वो भगवान के लिए कर रहा हूँ, अपने लिए नहीं कर रहा, वो समर्पित कर दो भगवान को। इसके लिए योग वालों ने कहा कि आप भगवान को समर्पित करके जो काम करोगे उसमें कभी भी गलती नहीं होगी। मान लीजिए आप बाज़ार में गए, आपने दो दुकानों पर सब्ज़ी देखी, इस दुकान पर भिंडी चालीस रुपये किलो बिक रही है और इस दुकान पर भिंडी बीस रुपये किलो बिक रही है। आप भी बीस रुपये वाली दुकान पर चले गए और वो भिंडी घर खरीद लाए, उसमें कीड़े पड़े हुए भिंडी आ गई। अगर आप वहाँ दुकान पर सोचते कि जो मैं भिंडी ले जा रहा हूँ ये भगवान के लिए ले जा रहा हूँ, इससे पहले मुझे भगवान को भोग लगाना है, तो आप कभी भी कीड़े वाली भिंडी खरीद के नहीं लाते। और भी चीज़ें सारी। तो इन्होंने कहा ईश्वर परिनिधान, जो कुछ भी करो ये सोच के करो कि ये मैं भगवान के लिए कर रहा हूँ, तो आपके जीवन में कभी भी त्रुटि नहीं आएगी, गलती नहीं आएगी। तो इन्होंने यम के बाद नियम बताए। अब जब यम और नियम हो जाएंगे तब आपके अंदर शक्ति आ जाएगी, आप बैठेंगे, ये जो हमें गलत रास्ते पर ले जाने वाली चीज़ें हैं उनको कैसे कंट्रोल करें। इंद्रियों पर कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल है। अर्जुन ने कृष्ण को यही कहा है, कृष्ण चंचलम मना, ये मन बड़ा चंचल है, इसको कैसे कंट्रोल करूं? तो कृष्ण ने कहा अगर अर्जुन चंचल तो है, लेकिन ये अभ्यास से कंट्रोल हो सकता है, कंट्रोल भी बड़ी जल्दी हो जाता है। तो योग वाले कहते हैं कि अब ये काम करो आप कि जो शक्ति आपके मन को चला रही है, प्राण शक्ति, पांच प्राण हमारे शरीर को जो चला रहे हैं, इन प्राणों पर कंट्रोल कर लो। ये प्राण जो हैं हमारी इंद्रियों को चलाने के बजाय हम प्राणों को चलाएं। इसलिए योग ने कहा प्राणायाम, प्राणों पर मेरा पूरा कंट्रोल हो जाए। और ये प्राण शक्ति हमारे साथ वाइटैलिटी, अंग्रेजी में इसको कहते हैं वाइटैलिटी, ये वाइटैलिटी हमारे शरीर, सारे शरीर को चला रही है। इस वाइटैलिटी को अगर हम कंट्रोल कर लिया तो हमें इंद्रियों पर पूरा कंट्रोल हो जाएगा। तो प्राणायाम बताया इन्होंने, उसके बहुत सारी विधियां बताई प्राणायाम की, लंबे विषय हैं सारे के सारे। अब प्राणायाम करने के लिए आसन चाहिए।
हम कहीं बैठ करके, ये जो योग आसन है ये पतंजलि के योग में नहीं है, ये हठ योग में है। पतंजलि ने कहा आसन का मतलब ये है कि अपने प्राणों को कंट्रोल करने के लिए स्थिर सुखम आसनम, स्थिर होकर के बैठो और सुख के साथ बैठो, ये इस, यही आसन है। अब कुक्कुटासन से कितनी देर तक आप बैठोगे? तो आसन वो है कि आप प्राणायाम करने के लिए, अपने प्राणों को कंट्रोल करने के लिए आधा पौना घंटे सुख से बैठ सकते हो, तो प्राणायाम कंट्रोल कर रहे हो, तो आसन ही हो गया। और जब आप आसन और प्राणायाम कर लोगे तो आपके अंदर एक चीज़ आ जाएगी जिसको हम कहते हैं हम कि असली योग आ जाएगा, अंतरंग योग। अभी तक तो बाहर अपने कर रहे थे शरीर को, अब ये आ जाएगा प्रत्याहार। यदा संहत संहर्त चायम कूर्मांगनेव सर्वशः, ये है प्रत्याहार। जब खतरा देखता है कछुआ तो अपने सारे अंगों को समेट लेता है और उस जो खोपड़ी होती है उसके अंदर ले जाता है, जिस खोपड़ी का कोई भेदन नहीं कर सकता, वो सबसे सुरक्षित हो जाता है। ये कहलाता है प्रत्याहार। यदा संघर्त चायम कूर्मांगने, जैसे कछुआ। तो हम ये कहेंगे विषय दोष दर्शन, जिस विषय में दोष हैं उससे मैं विड्रॉ कर सकता हूँ। मेरे सामने रबड़ी रखी हुई है, रसगुल्ला रखा हुआ है, मन बड़ा भेज रहा है, अब मेरे अंदर शक्ति नहीं है, लेकिन अगर मैं योग की उन साधनाओं को कर लिया है तो मेरे अंदर प्रत्याहार की शक्ति आ जाएगी। मुझे कोई रसगुल्ला और रूखे, मुझे पता है कि ये मुझे डायबिटीज़ में नुकसान देंगे, तो मेरा हाथ ही उधर को नहीं जाएगा, इतनी शक्ति मेरे अंदर आ जाएगी। अर्जुन के अंदर यही शक्ति आ गई थी। आधी रात में इंद्र ने उसके पास भेजा, जाओ उर्वशी, अर्जुन की तपस्या खंडित करो। और आधी रात में उर्वशी जो थी अर्धनग्न अवस्था में अर्जुन के पास गई, लेकिन अर्जुन के अंदर प्रत्याहार की शक्ति थी। एक नारी क्या हजार नारी भी अगर नग्न होकर आ जाए तो मुझे नहीं अपनी तरफ खींच सकते। ये प्रत्याहार जब आपके अंदर आ जाता है तो आप समझ लो सच्चे योगी बन गए आप। तो पुरुष जब प्रत्याहार की स्थिति में पहुंच जाता है तो फिर धारणा, ध्यान और समाधि, जहां उसका मन टिक जाएगा वो धारणा वहीं हो जाएगी, फिर दूसरी तरफ नहीं जा सकता। अगर मेरा मन टिक गया कि मैंने डिक्शनरी पढ़नी है तो मुझे आदमी कितने विचलित विचलित करें, कितना ही प्रलोभन है, मैं कहूँगा भाई मेरा तो डिक्शनरी में मन लग गया अब। तो ये आ जाएगा। और फिर जब समाधि में पहुँच जाओगे तो फिर प्रकृति का कोई भी प्रलोभन आपको लुभा नहीं सकता, प्रकृति के बंधन से छूट जाओगे और प्योर आत्मा बन करके संसार के अंदर सर्व दुख इसको कहते हैं। जब सारे दुखों से छूट गए, दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति हो गई, तो जीवन का लक्ष्य प्राप्त हो गया। तो सांख्य और योग मिलकर के एक दर्शन बन गए।